गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स और सुबह जो साफ़ सफाई का काम होता है ऊपर वाले दोनों फ्लोर्स का हो चुका है, अब नीचे करूँगी तो उससे पहले ये अल्कलाइन वाटर, उसके बाद बाहर की सफाई। अभी लाइट जल रही है इसलिए आपको बिल्कुल पूरा <laughs> रोशनी दिख रही है, अभी खैर कोई उठा नहीं है। तो बाहर की सफाई करने के बाद फिर अंदर ये इधर नीचे का करूँगी। और अभी इधर यहाँ पे खाली है तो यहाँ <laughs> सफाई करने में ज़्यादा सही रहता है। तो बस ये फटाफट से पोछा वगैरह लगा के नहा के फिर उसके बाद मंदिर वगैरह जाने का रहेगा। और अभी तक का मैं जितने भी मैंने ये वाला मॉप यूज़ किया है ना, तो उसमें ये सबसे सही मुझे यही लग रहा है गला का। अगर आप चाहें तो इसका मैं लिंक दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में। और इसके साथ जो मैं ये राउंड वाला यूज़ कर रही हूँ ना, ये मॉप, तो इसके साथ राउंड वाला भी चल जाता है, ट्रायंगल वाला भी। ट्रायंगल वाला पुराना हो गया था तो इसलिए उसको रखा हुआ है। और अब पाँच बजने वाले हैं और लाइट चली गई, तो नहा तो चुकी हूँ मैं, लेकिन मुझे ये ध्यान नहीं रहा कि लाइट नहीं है तो इसको कपड़े को ड्राई कैसे करूँगी। तो खैर मैंने मशीन में डाल दिए कपड़े, बाद में मुझे ध्यान आया, तो जब लाइट आएगी तब इसको वो कर दूँगी मैं। तो अभी फ़िलहाल तो ऐसे डाल देती हूँ। और अब बस यहाँ पूजा कर लूँगी, फिर उसके बाद मंदिर जाना है। तो चलिए अब हम लोग मंदिर के लिए निकल रहे हैं। ऊपर की पूजा हो चुकी है मेरी और अभी बाहर अंधेरा ही है। तो उसके बाद फिर मंदिर से आने के बाद फिर कपड़े मेरे <laughs> जब लाइट आ गई थी, एक्चुअली मंदिर जाने से पहले ही आ गई थी लाइट, तो फिर ड्राई हो गए थे। तो बस कपड़े फैला के तब तक सनराइज़ भी हो जाएगा, तो फिर सूरज भगवान को जल वल चढ़ा दूँगी। आप लोग काफ़ी टाइम से बोल रहे थे ना अपना morning to evening vlog share करने के लिए, तो ये मेरा वही मॉर्निंग टू evening vlog है, बिल्कुल सिंपल सा व्लॉग है। उसके बाद सूरज भगवान कहीं कोने से <laughs> निकल रहे हैं, तो ऐसे दिखाई नहीं पड़ते, तो इसलिए कोने में जाके जल चढ़ाना पड़ता है। फिर उसके बाद मेरी कुछ ब्रीदिंग एक्सरसाइजेज़, और शाम के टाइम में जब अगर टाइम मिलता है तो फिर दूसरी एक्सरसाइज, नहीं तो आजकल छूट जाता है, तो उसका फिर शाम के टाइम में पक्का कर लूँगी कि डेली ही करना है। और उसके बाद पौधों में पानी डालने का, क्योंकि उसी बहाने थोड़ा सा धूप भी लग जाएगी। और आजकल छत ज़्यादा गंदी हो जाती है क्योंकि बाहर काम चल रहा है मेट्रो वगैरह का कंस्ट्रक्शन का, और छत अगर ज़्यादा गंदी होती है तो पूरे पैर से ना पूरे नीचे वाले फ्लोर्स भी गंदे हो जाते हैं। तो इसके लिए मैं पौधे में पानी डालने के साथ साथ थोड़ा सा वाइपर से छत को भी साफ़ कर देती हूँ। और ये वाइपर जो है, जबकि ये छत पे हमने जो छत का लेंटर होता है उसके ऊपर ईंट वगैरह लगवा के, पता नहीं मिट्टी डलवा के फिर ईंट लगवाई जिससे ठंडक रहे, तो ये थोड़ा सा उबड़ खाबड़ सा है और फिर भी ये वाइपर आराम से चल जाता है। ये आप स्कॉच ब्राइट, ये स्कॉच ब्राइट का ही है शायद, नहीं तो Amazon ब्रांड का रहता है, वो भी सही रहता है। और बाकी जो दूसरे वाइपर होंगे जो नॉर्मल, वो उस पर नहीं चलते हैं। इस पर बहुत ही अच्छी तरीके से क्लीनिंग हो जाती है, क्योंकि झाड़ू से अगर करो ना तो फिर उसमें तो कपड़े भी गंदे होते हैं और उसके अलावा थकान इतनी ज़्यादा हो जाती है, इसलिए वाइपर ही ईजी रहता है। तो अब मैं नीचे आ चुकी हूँ और जैसे फेस पे धूप में भी मैंने सफाई की है, तो अभी फेस वॉश करके क्रीम लगाऊंगी। और फेस वॉश मैं यूज़ कर रही हूँ mamaearth का बीटरूट जेंटल फेस वॉश। इसमें हाइलुरोनिक एसिड है और उसके अलावा बीटरूट है, जो कि हमारे स्किन को जेंटली क्लींस करता है और हाइड्रेटेड रखता है और पिंक ग्लो लाता है। और ये पिंक कलर का ही है, जैसा कि आपको दिख रहा होगा। तो पहले मैंने अपने फेस को पानी से धो लिया, उसके बाद अच्छी तरीके से इसको फेस पे पूरा लगाऊंगी। इसमें सोप नहीं है, सोप फ्री है, तो इसलिए आप इसको निश्चिंत होकर यू, यूज़ कर सकते हैं। तो आपकी कितनी भी सेंसिटिव स्किन है इसको यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि मेड सेफ सर्टिफाइड है और साथ ही हमारे स्किन को हाइड्रेटेड रखता है, बिल्कुल ड्राई नहीं करता है। तो चलिए मैंने फेस वॉश तो लगा लिया। और mamaearth इंडियन ब्रांड है और साथ ही प्लास्टिक पॉजिटिव ब्रांड है, मतलब जितना प्लास्टिक यूज़ करते हैं उससे ज़्यादा रिसाइकल करते हैं। फेस वॉश मैंने कर लिया है और मेरी स्किन मुझे सही लग रही है, ड्राई नहीं लग रही है, ग्लो कर रही है। उसके बाद टॉवल से हल्का सा मैंने पानी पोंछ लिया और मेरी स्किन मुझे काफ़ी सही लग रही है, आपको दिख ही रहा होगा ग्लो कर रही है और स्किन ड्राई भी नहीं लग रही है, मॉइस्चराइज लग रही है। उसके बाद ये मेरे पास है mamaearth का बीटरूट हाइड्राफुल एसेंस सीरम।
और
इसका मेन इंग्रेडिएंट है beetroot and one percent hyaluronic acid complex, जो कि हमारे फेस पे हाइड्रेटेड पिंक ग्लो लाता है और साथ ही स्किन को स्मूथ करता है। मतलब स्किन आपको ऐसी नहीं लगेगी कि हाँ चिपचिपी सी नहीं लगेगी, लाइट वेट फार्मूला है और इसका टेक्सचर बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है, ये आपको दिख रहा होगा। और मेड सेफ सर्टिफाइड है, तो निश्चिंत होकर आप इसे यूज़ कर सकते हैं और हर टाइप की स्किन के लिए सूटेबल है। और ये हमारी स्किन को up to 92% instant hydration provide करता है, जिसकी वजह से हमारी स्किन यंग दिखती है, स्मूथ दिखती है। तो बीटरूट है वो स्किन सेल्स को गार्ड करते हैं और एक हेल्दी पिंक ग्लो देते हैं, जो कि नेचुरल लगता है बिल्कुल। और उसके अलावा हाइलुरोनिक एसिड जो है स्किन की मॉइस्चर को रिटेन करता है और इसे हाइड्रेटेड रखता है।
दोनों प्रोडक्ट के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और स्क्रीन पे जो कूपन कोड दिख रहा है वो यूज़ करते हैं तो mamaearth की वेबसाइट पे आपको 20% और डिस्काउंट मिल जाएगा। उसके अलावा आपका हर एक ऑर्डर एक प्लांट से लिंक किया जाएगा और 2025 तक mamaearth का एम है 1 मिलियन ट्रीज़ प्लांट करने का।
उसके अलावा आपको mamaearth के प्रोडक्ट और दूसरी वेबसाइट्स जैसे Amazon, Nykaa, Purple, Flipkart, इन सब पे तो मिल ही जाएंगे। और साथ ही बहुत सारे आजकल mamaearth के आपको ऑफलाइन स्टोर्स पे भी मिल जाएंगे। तो अगर आपके आसपास नियर बाई कोई ऑफलाइन स्टोर हो तो ज़रूर बताइएगा, तो आप वहाँ से भी परचेज़ कर सकते हैं।
और डिस्क्रिप्शन में मैंने mamaearth की ऐप की लिंक भी दे दी है, तो उसे आप डाउनलोड करते हैं तो जो भी ऑफर्स आएंगे उनका नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाएगा।
तो चलिए फेस वॉश तो हो गया, अब बाकी का काम कर लेते हैं जो डस्टिंग वगैरह का काम होता है। तो नीचे वाले फ्लोर की डस्टिंग, जैसे अभी ब्रेकफास्ट वगैरह बनाने में टाइम है तो अभी मैं डस्टिंग वगैरह कर लेती हूँ, क्योंकि अभी यश फिर तैयार होके आएगा, फिर उसके बाद ही बनेगा। और बिना नहाए कोई ब्रेकफास्ट हमारे यहाँ करता नहीं है। और हम लोग के यहाँ धूल बहुत ज़्यादा होती है, तो इसलिए धूल झाड़ना ही पड़ता है, नहीं तो एक दिन अगर नहीं साफ़ करो तो ऐसा लगता है कि जैसे बरसों से कोई रह नहीं रहा हो इस यहाँ पे। और यहाँ पे मैंने कुछ प्लांट्स इसलिए लगा दिए ना क्योंकि एंट्री वे पे ही जैसे शू रैक है, इस वजह से।
वैसे तो शू रैक के ऊपर ये फ्लावर्स ये भी अच्छा कॉम्बिनेशन नहीं बन रहा है, लेकिन फिर भी क्या कर सकते हैं, कम से कम <laughs> पूरा आ, सिर्फ शू रैक होना उससे तो सही लग रहा है, मतलब सही क्या मतलब उसका सही इफ़ेक्ट होगा। और ये गेट वगैरह हम लोगों का डेली बहुत ज़्यादा धुल आती है। और कई लोग मुझसे बोलते हैं कि ये जो कर्टन है आपने ऐसा क्यों लगा रखा है और हाफ़ क्यों लगा रखा है, तो सबसे पहली वजह है तो ये जो है ना, जैसे कि मेन रोड, मेन रोड कह रही हूँ, गली के साइड वाला ये गेट है, तो उसमें क्या होता है कि थोड़ा थिक कर्टन चाहिए कि कल को कुछ अगर कोई चिंगारी या कुछ भी इस टाइप की चीज़ आए तो थोड़ा थिक है, तो उस वजह से। और दूसरा जो हाफ़ मैंने इसलिए रखा है क्योंकि नीचे से कोई आता ही जाता है, हमें दिख जाता है कि कोई गेट पे है, तो हमें ये नहीं सोचना पड़ता कि कौन आया नहीं आया, नीचे से आराम से दिख जाता है, इसलिए मैंने हाफ़ लगा रखा है। नहीं तो <laughs> इतना तो कर ही सकती हूँ कि एक फुल कर्टन लगा लूँ। और उसके बाद मैं अभी ब्रेकफास्ट में सूप बना रही हूँ, क्योंकि डेली ना आ, मतलब सिंपल एक तरह का ब्रेकफास्ट बना बना के ना थक गई हूँ। मैंने कहा कि आज सूप ही बनाऊँगी, आज ज़्यादा कुछ नहीं, आज थोड़ा सा हेल्दी ब्रेकफास्ट करेंगे। तो सूप में ज़्यादा कुछ नहीं डाल रही, थोड़ा सा मैंने घी डाला है, गाय का देसी घी, अदरक, टमाटर और थोड़ा नमक डालूँगी और काली मिर्च पाउडर और ये पालक, चाहे जिस चीज़ का भी बना सकते हैं सूप। तो इसमें ये soup maker जो है, तो मेरे पास ये अगारो का भी है और इसका अमेरिकन माइक्रोनिक का भी है, तो लेकिन इसमें दोनों में मुझे ज़्यादा ये वाला सही लगता है क्योंकि इसमें जो इसका जो पैनल है ना उसमें सारा कुछ लिखा हुआ रहता है तो ज़्यादा पता लगता है, उसमें उतना डिटेल में नहीं है पैनल में, बाकी फंक्शन सारे एक जैसे ही हैं, लेकिन ये मुझे ज़्यादा सही लगता है। और इसमें काम काफ़ी आसान हो जाता है। वैसे हम सूप बनाने का सोचते हैं तो बहुत ज़्यादा लगता है कि ऐसे करना पड़ेगा, उबालना पड़ेगा, पीसना पड़ेगा, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। इसमें एक बार सारा कुछ आप डाल दो और उसके बाद आप निश्चिंत होकर उतने मिनट कोई काम कर सकते हैं, आपको गर्मा गर्म सूप रेडी मिलेगा। तो पहले मुझे लगता था ये उतना यूज़फुल नहीं है, लेकिन अब सही में मुझे लगता है काफ़ी यूज़फुल है। तो बस इसको मैंने बंद कर दिया, प्लग लगा दिया और इसको जो स्मूथ मोड पे मैंने लगा दिया उन्नीस मिनट के लिए, ये अपने आप लग गया। इसमें किसी भी चीज़ का सूप बना सकते हैं या बच्चों के लिए और भी बहुत तरह की चीज़ें बना सकते हैं, इसमें जैम वगैरह भी बन सकता है। उसके बाद इसको नींबू में डाल रही हूँ और इस सूप का टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। आप चाहे तो और भी चीज़ें डाल के बना सकते हैं, जैसे प्याज लहसुन वगैरह भी। और उसके ऊपर मैंने सोने पे सुहागा कर दिया। <laughs> यश कह रहा आज क्या पनिशमेंट दे रहे हो, मैंने कहा कि अब सूप पीना है तो सलाद भी पहले खा लो। तो ये आज का हमारा ब्रेकफास्ट है, बहुत ही सिंपल। और हाँ, नीचे आके फिर मैंने फ्रूट्स खाए थे, तो वो मैं बताना भूल गई। और कमल जी ये बेचारे इन्होंने नीचे का ही जगह ग्रहण कर लिया है और यश यहाँ पे बैठ के। और उसके बाद ब्रेकफास्ट के बाद थोड़ी देर हमने बातचीत की, टाइम पास किया। उसके बाद फिर ये साग एक्चुअली बहुत ज़्यादा लेके आ गए थे, सब्जी मंडी गए थे, उन्हें अच्छा लगा इसलिए। और उसके बाद मैं ब्रेकफास्ट के बाद थोड़ी देर ये बुक पढ़ रही हूँ, ये है पतंजलि योग सूत्र है, फोर चैप्टर्स ऑफ फ्रीडम। और उसके बाद मैंने खाना बनाया है, साग ही साग बना दिया है <laughs> और कपड़े अब सूख के आ चुके हैं। और यश को मैं पता नहीं कौन सा लेक्चर दे रही हूँ।
वो आराम से सुन रहा है। तो खैर ये तो चलता रहता है, सभी घरों में होता है। खैर मैं डांट नहीं रही हूँ उसको, कोई बात कर रही हूँ, लेकिन मैं अपनी शक्ल देख रही हूँ कितनी सड़ी हुई शक्ल बना के उससे बात कर रही हूँ। <laughs> जब खुद को देखो ना बाद में तब पता लगता है। अगर आप लोगों को भी गुस्सा ज़्यादा आता है ना तो अपनी वीडियो बनवा लिया करो, घर के लोगों से बोल दिया करो जब गुस्सा है ना तो वीडियो बना देना, फिर वो वीडियो खुद देखो, फिर पता लगेगा कि हम कैसे करते हैं। और आजकल धूप इतनी तेज़ होती है ना कि कपड़े बहुत जल्दी सूख जाते हैं, नौ साढ़े नौ तक सारे कपड़े एकदम अच्छी तरीके से सूख जाते हैं। और अभी तो खैर ये लेट है, मैंने थोड़ी देर टाइम पास किया, उसके बाद मैंने कहा कपड़े फोल्ड कर ही लेती हूँ। उसके बाद ये शाम का टाइम है, शाम को फिर मेथी बनाएंगे हम लोग, आलू मेथी। ये तो साग साग खा के ना साग जैसे ही हो जाएंगे। और आज छुट्टी का दिन है तो आराम से फिर कमल जी थोड़ी देर के लिए फिर भी बाहर गए थे, और फिर मैंने कहा कि मेथी बना लेते नहीं तो ख़राब हो जाएगी। फिर मैं भी हेल्प कर रही हूँ, अकेले अत्याचार नहीं कर रही हूँ अपने पति पे। <laughs> बस मेथी थोड़ी सी मैंने साफ़ करके रख ली सुबह के लिए भी, क्योंकि ज़्यादा थी, और थोड़ा सा मैंने वॉश करके फिर बना लूँगी इसे। तो ज़्यादा कुछ ताम झाम नहीं है, डिनर सिंपल ही होता है। वैसे ये साग लगभग साफ़ ही था, इसमें ज़्यादा कुछ ऐसा था नहीं। अब मैं मेन मुद्दे पे आई हूँ इसको फिर से इसमें मिलावट करने के लिए। और शाम को मैंने बनाया था फिर से सूप पालक का, क्योंकि पालक भी ज़्यादा था तो इसलिए मैंने पालक का सूप शाम को बना लिया था स्नैक्स में। तो आज हम लोगों का साग डे है <laughs> तो इसमें मैंने बाजरे का आटा मिक्स किया है, तो फटाफट से बना लूँगी। अब मुझे तो भूख नहीं है, अब देखती हूँ अगर मन किया तो एक रोटी खा लूँगी, नहीं तो बस इन दोनों के लिए बनाऊँगी। तो ये रोटी देखने में तो ऐसा लगता है ना कि जैसे <laughs> बेचारी बहुत मजबूर रोटी हो, दुखी रोटी, लेकिन ये डाइजेशन के लिए अच्छी होती है और ख़ास करके जो शुगर वगैरह वाले हैं तो उनके लिए ज़्यादा सही रहती है, इसलिए मैं डाल देती हूँ। यश तो बहुत गुस्सा करता रहता है। उसके बाद आलू मेथी बनाऊँगी तो जैसे आलू अच्छी तरीके से पक जाएंगे, थोड़े से गोल्डन हो जाएंगे, उसके बाद इसमें मेथी डालूँगी, जिससे कि अच्छा होता है, अच्छा बनता है। नहीं तो शुरुआत में मेथी डाल देने से बिल्कुल वो भरता जैसे हो जाता है। तो चलिए बस फटाफट डिनर बना के इन लोगों को खाना दे के, और उसके बाद फिर थोड़ी देर जो मेरा अपना काम होता है रात का, जो इवनिंग रिचुअल्स होते हैं, उसमें थोड़ा सा टाइम लगाती हूँ। और ये बस अब मेथी डालने के बाद थोड़ी देर बाद ही हो जाएगा, और फिर उसके बाद बर्तन वर्तन धोना, ये तो खैर सभी घरों में काम होता ही <laughs> रहता है। तो बस ये मेरा आज का डिनर हम लोगों का बन चुका है। उसके बाद गैस को मैं जैसे तैसे अभी साफ़ कर लेती हूँ और ज़्यादा अच्छी तरीके से सुबह करूँगी, क्योंकि जैसे कि अगर ऐसे छोड़ दूँ तो फिर इसमें फिर कॉकरोच वगैरह आने का डर रहता है, इसीलिए आटा वगैरह जो भी है कोई भी रेजिड्यू वो हटा लेना चाहिए। चाहे टाइम ना भी हो ना, बर्तन अगर आप नहीं भी धो पाते हैं तो बर्तनों को पानी से एक बार खंगाल लेंगे ना, मतलब उसमें कोई खाने का वो नहीं हो, नहीं तो उससे फिर कॉकरोच अगर एक बार आ गए तो फिर वो जाने का नाम नहीं लेते। और ये मैं अजवाइन पानी बना रही हूँ अभी पीने के लिए, और उसके बाद अल्कलाइन वाटर ये सुबह के लिए। ये यश का ज़बरदस्ती उसको पिलाना पड़ता है, वो पीना नहीं चाहता है। मैंने कहा बना लेते हैं यार, कुछ दिन वो पी लेगा, फिर उसके बाद <laughs> कहता है कि अब नहीं पीऊँगा। देखती हूँ जितने दिन में पी ले। और ये अजवाइन पानी मैंने कमल जी से भी पूछा था, उन्होंने मना कर दिया, तो ये मेरा और यश का है। तो बस ये अजवाइन पानी पी के फिर उसके बाद कपड़े वगैरह बदल के, और जब मैंने ये सूट पहना ना तो मुझे लग रहा था कि दिन वाले से सही तो यही लग रहा है, रात वाला। और ये मेरे पास ये mamaearth की एक क्रीम है, अंडर आई क्रीम, ये रखी हुई थी, मैंने कहा यूज़ कर लेती हूँ, जब याद आ जाता है तो कभी-कभी यूज़ कर लेती हूँ। इफ़ेक्ट तो थोड़ा बहुत लगता है, लेकिन पता नहीं, यूज़ रेगुलर करूँगी तब पता लगेगा ज़्यादा, क्योंकि मैं कई बार बीच में स्किप कर देती हूँ। तो चलिए अब मैं जा रही हूँ सोने के लिए। तो आज यही था मेरा सुबह से लेके रात तक का व्लॉग। मिलती हूँ नए व्लॉग में, तब तक के लिए बाय।